आज की लेक्चर में हम study करेंगे what are eigen function, eigen value and eigen operator तो सबसे पहले हमें पता होना थाए कि actual में operator है क्या अगर आप किसी function के उपर उसको अपलाई करते है तो वह उस function की form को change कर देता है मालो आपने को यह operator किसी function f of x पर अपलाई किया और इसने इसकी form को change करके gx कर दिया जैसे mathematical operator आपको पता है plus minus होता है है na multiplication यह सब क्या है operator है जैसे कि differentiation भी एक क्या है operator है यहां पर अगर मान के चलें if your function is x4 और operator हमने माल लिया कि differentiation के एक operator है तो आपने क्या कर दिया d over dx of fx किया तो d by dx of x4 आ गया यानि हमारा original function x4 था after operating this operator तो यह क्या आजाएगा 4x3 उसकी form change होगी जैसे कि हमारे पास माल लो fx है sin of x और operator हमारे पास है d by dx तो अगर आप इसको operate करें तो इसकी form और original sign की form क्या होती है इस तरह क्यों होती है operate करोगे इसका differentiation करोगे तो क्या आजाएगा d by dx of sin of x और sin x का differentiation क्या होता है cos of x होता है तो after operating यह जो form है वो क्या हो जाएगी इस तरह की हो जाएगी है को साइन हो जाएगी ठीक है तो original function की form को जो change कर दे वो क्या होगा operator होगा ठीक है operator समझ में आगे अब हमने जो अब तक operator पड़े हैं वो कौन कौन से पड़े हैं position का यहां पर लिख देते हैं for position operator को आप क्या लिख सकते हैं operator is position के लिए operator किसे define करेंगे हम x-cap से similar manner में जो momentum के लिए हमने देखा था for momentum quantum mechanics में p-cap से लिखाते हैं और यह operator हमारा क्या था minus iata h-cut curly over curly x in one dimension for three dimension this term is minus iata h-cut del operator okay similar manner में operator for energy is iata h-cut curly over curly t अगर आपको potential energy के लिए operator देखना है then operator for potential energy vx is same v of x के लिए operator के लिए operator क्या रहेगा v of x रहेगा same रहेगा इसमें changes नहीं होंगे अगर आपको total energy के लिए operator देखना है for total energy ठीक है एक तो यह हो गया e जो हमने time की form में दिखा है 2m plus px है ना यह होगा और अगर आप p cap की value यहां पर put करें जो हमने यहां पर निकाली है तो यह क्या आ जाएगा minus h-cut square over 2m curly square over curly x square plus p of x in one dimension three dimension के अगर आप बात करें then in three dimension this term reduce 2 h-cut square over 2m del square plus p function of position r हो जाएगा ठीक है तो इस तरह के यह operator हमने जो है quantum mechanics में देखे हैं तो यह हो गए operator अब बात करते हैं what do you mean by eigen value and eigen function देखें अगर आपके पास इस तरह की situation है कि आपने किसी operator को किसी operator को किसी side function के उपर operate किया और after operation जो हमारा पास result है वो इस तरह से आ जाए मालो sum constant lambda into same function ठीक है तो हम इसको कहेंगे कि यह क्या हमारा eigen operator ठीक है यह क्या होगा हमारा eigen function ठीक है यह क्या होगी हमारी eigen value है न हमने जो है हमने किसी operator को किसी function पर operate किया और जो resultant हमारे पास आ रहा है वो आ रहा है some constant value into same function जैसे कि for example अगर हम करें हम discuss करें मालोग की हमारे पास again function जो है पिछे हमने example लिया था एक्स फोर हो गया ठीक है operator हमने लिया था डी ओवर डी एक्स डिफरेंशिशन तो अगर हम करें इसको अब हमारे पास क्या आ गया था दी ओर डी एक्स फोर फोर है इक्स क्यूब अब हमारे पास एक्स क्यूब आ रहा है यह हम कहेंगे कि यह जो है आईगन operator आईगन ओप्रेटर नहीं है और नहीं यह जो है आइगन फंक्शन है ठीक है अब इसके अपोजिट दूसरे एक्जम्पल अगर हम लेले माल लिया हमने फंक्शन लिया fx is equal to e raise to power 2x ले लो अगेन जो operator है वो हमने ले लिया d over dx अब operate करवाएं a fx equal to क्या आ जाएगा यहां पर d over dx e over e of a exponential of 2x तो क्या गया 2 e 2x differentiate कर दिया हमने तो इसको हम क्या लेक्शते है 2 f of x क्योंकि e 2x के original function हमारे f of x यह हमारे पास क्या आ गया operator a fx equal to some constant fx तो हम क्या कहेंगे here is eigen operator है यह क्या है आइगन operator है यह क्या हो गया आइगन function हो गया इस operator के लिए है ना सभी के लिए नहीं होगा सिर्फ इस operator के लिए किसके लिए d over dx के लिए यह क्या हो गया आइगन function और इसके corresponding जो आइगन value आई है वो कितनी आई है this is 2 क्या हो जाएगे हमारी 2 इस आइगन value है ना another example ले लेते है माल लिया अगें हमने fx ले लिया इस पर 2 आइटा x ले लिया हमने for this again operator हमने जो लिया है वो डी ओवर डी एक्स ले लिया अब देखते हैं क्या यह आइगन operator है यह फिर कहें क्या यह fx जो है आइगन function है यह चेक करना है हमने तो यहां पर अगर operate करें दी ओवर डी एक्स यानि एक को आपने operate किया f of x पे तो क्या ट्रम आइगे दी ओवर डी एक्स इस पार 2 आइटा एक्स क्या जाएगा हमारे पास इस टू आइटा इस टू पार 2 आइटा एक्स यानि हम लिख सकते हैं तो आइटा f of x यह constant term नहीं है आइटा हम पता होगा आपको आइटा क्या हमारे पास 100-1 अगर आप इसको एक्सपेंड करके लिखें जैसे कि आप लिखते हैं इस पर आइटा थीटा को क्या लिखते हैं आप इसके आगे आपने आइटा लगा दिया है 2 आइटा तो फोर्म क्या हो जाएगी चेंज हो जाएगी न हमारे पास इसकी जो है फोर्म चेंज हो गया है कहेंगे कि यह जो operator है इस function के लिए आइगन operator नहीं है या फिर इन आधर वर्ड यह आप कह सकते हैं कि जो यह function है वो आइगन function नहीं है ठीक है अब एक और example ले लेते हैं माले हमने same function रख लिया fx is e raised to power 2 आइटा लेकिन अब operator change कर दें माले operator हो गया d2 over dx के चीक है अब operate अगर करें f of x क्या आजाएगा d over dx of d over dx is e raised to power 2 आइटा x इसको operate करें तो d over dx of 2 आइटा इस पर 2 आइटा x अब यह क्या आ गया 4 आइटा स्केर इस पर 2 आइटा x और आइटा स्केर को क्या लिख सकते हैं minus 1 this term is minus 4 इस पर 2 आइटा x अब आप कह सकते हैं कि इस तरफ आपने apply किया था some operator f of x पे और इस तरफ क्या आग है हमारे पर some value constant value again f of x तो आब आप कहेंगे कि जो यह function है f of x वो कैसा function है eigen function है यह operator जो है वो कैसा operator eigen operator and eigen value is minus 4 ठीक है एक और इसका थोड़ा सा difficult example इसका कर लेते हैं हमने जो function ले लिए रैटास f of x is over e raised to over minus 2 x square ठीक है अब जो operator हमने माना है a operator is in this form d 2 over dx square minus 16 x square ठीक है गेट की exam में यह आयोगा question है तो आप आपने बताना है कि यहाँ पे जो eigen value है वो कितनी है ठीक है eigen value अपने calculate करने है ठीक है option यहाँ पर दिये वे जाए थी plus 4 minus 4 plus 2 और minus 2 तो out of 4 आपको बताना है कि कौन से इसकी eigen value होगी तो आइगन value हमने निकाल लिए अपरेट कर दें a operate on fx तो क्या आजाएगा d 2 over dx square minus 16 x square ओपरेट on e raised to minus 2 x square चीक होपरेट करें तो यह आजाएगा d 2 over dx square e raised to minus 2 x square minus 16 x square e raised to minus 2 x square ऐसे लिख सकते हैं इसको अपरेट अगर हम करें तो इस ट्रम is d over dx of a एक पर अगर इसका differentiation के अंदर लिख लेते हैं e raised to minus 2 x square minus 16 x square e raised to minus 2 x square ठीक है इसको अगर solve करें d over dx as it is हमने रिखा है कि आजाएगा देखिए इसका अगर होगे तो e raised to power x का जो होता है वह as it is आजाता है और उपर जो होता है इसका differentiation हम कर देते हैं तो यह आजाएगा इसको minus 2 as it जा जाएगा और फिर x square का अगर करेंगे तो 2x अलग से आजाएगा ठीक है minus 16 x square और यह आजाएगा e raised to power minus 2 x square ठीक है अब देखिए यह आगया हमारे पास d over dx of minus 4 x e raised to power minus 2 x square minus 16 x square और e raised to power minus 2 x square ठीक है अगया इसका differentiation करेंगे आपर दो function बन गए ठीक है minus 4 is constant term हो गया differentiation of first function second qualities रखेंगे तो x का differentiation with respect to x1 हो गया तो यह आजाएगा minus 4 e raised to power minus 2 x square ठीक है इसको as it is रखा plus ठीक है इस function को as it is रखेंगे इसका information करेंगे तो plus में minus 4 x k always as it is रखा इसका differentiation अगर करें हम अगया आंजाएगा minus 2 और Video metros from the.íve देखिए बागने तो 2 xbeiten आ जाएगा तो यह आजाएगा 4 x e raised to power minus 2 x square यह as it is हमने लिखा 16 x square माइनस टू एक स्केर एक स्केर तो यह तर्म कैंसल आउट होगी यहां से बचा माइनस पूर एक स्केर हमने अपलाई किया था ओप्रेटर एक और इसकी जो आइगन वेल्यू हमारे पास आई है वो कितनी आई है आइगन वेल्यू इस वेल्यू इस माइनस फोर तो माइनस और इस यह करेक्ट आंसर